हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे और अपने घरों में खुश और आबाद होंगे। तो जी यहाँ पे मैं बना रही हूँ नाश्ता और नाश्ते में आज मैं बना रही हूँ फ्रेंच टोस्ट, जो कि मेरी मामा का बहुत ज़्यादा दिल कर रहा था। उन्होंने मुझे कल कहा था कि तुम बना दो, पर मैंने कहा मामा आज रहने दे, आज नहीं बनाते, कल बना दूँगी। तो मैंने कहा चलो आज फाइनली मैं थोड़ा जल्दी भी उठी थी सुबह, तो मैंने कहा आज बना लेते हैं मामा के लिए बहुत ही मज़ेदार से फ्रेंच टोस्ट। तो जी इसका मैंने बैटर पहले ही बना लिया था। सिंपल मैंने इसके अंदर यूज़ किया एक अंडा और मैंने दो तीन चम्मच चीनी के डाले हैं और उसके बाद मैंने दो तीन ड्रॉप वनीला एसेंस और थोड़ा सा दूध डाल के इसका मिक्सचर जो इसका बैटर रेडी कर लिया है। और आपने क्या करना है इसके बाद इसको स्लाइसिस को जो इसके अंदर डिप करके और आपने जो है वो उसको फ्राई कर लेना है और आपके बहुत ही मज़ेदार से फ्रेंच टोस्ट जो है वो रेडी हो जाएंगे। और साथ साथ मैंने रख दी है चाय, ताकि क्योंकि सुबह में इतनी गर्मी होती है ना कि आपका होता है कि फटाफट नाश्ता बनाओ और जाके मतलब कि किचन से फारिग हो जाओ। सुबह में भी आजकल बहुत ज़्यादा गर्मी, वरना पहले कभी नहीं होती थी इतनी गर्मी, मतलब कि बहुत हालत ख़राब हो जाती है किचन में थोड़ा सा भी काम करने चले जाओ। और सुबह जब नाश्ते के वक्त और जो सुबह सुबह का टाइम हो रहा हो वो तो अलग ही होता है कि बस जल्दी बंदा काम ख़त्म कर ले। तो जी यहाँ पे मेरा जो नाश्ता वो हो चुका है रेडी। तो यहाँ पे मैंने फ्रेंच टोस्ट बना लिए थे और एक स्लाइस जो है वो जल्दी जल्दी के चक्कर में चिमटे के साथ जो है वो टूट गया, पर मैंने कहा चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे मैंने नाश्ता रेडी कर लिया था और चाय भी अपनी रेडी कर ली थी। और अब कर लेते हैं नाश्ता और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी शॉपिंग, क्योंकि मामा बाहर से शॉपिंग करके आई थी, उनको एक किसी ने अच्छी बाज़ार बताया था जहाँ से बहुत अच्छे मसाले मिलते हैं, तो आप लोग वो देख लेना। और अगर मुझे पता लगा कि मामा कहाँ से लेके आई है तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो जी यहाँ पे मामा करके आई हैं शॉपिंग, मैंने कहा आप लोगों को भी दिखा देती हूँ। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छे मसाले यहाँ से मिलते हैं। तो मामा आज गई थी, किसने बताया था मामा को? किसी ने बताया था। तो जी ये है कितने अच्छे जिप लॉक बैग। पहली बात तो ये बहुत ज़्यादा अच्छे है ताकि आप लोग स्टेपलर ना करो और ये कहीं जगह जगह गिरे ना, ये बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। तो इसकी पैकेजिंग भी इतनी अच्छी है। और ये है कसूरी मेथी और ये है धनिया, ये भी बिल्कुल जिप लॉक बैग में आप इजीली इसको रख सकते हो। थोड़ा थोड़ा करके अगर निकालना चाहते हो तो थोड़ा थोड़ा करके भी निकाल सकते हो, या फिर हम तो पीसते हैं। और ये है ज़ीरा, ये मेरे ख्याल हाफ पैकेट लिया मामा ने। और ये है पास्ता, क्योंकि ये इस साइज़ में नहीं मिलता, इसके भी साइज़ होते हैं ना, तो ये मेरे ख्याल थोड़ा बड़े वाला साइज़ है तो ये सही रहता है। तो ये है। और ये बाकी जो कबाब का मसाला होता है, कबाब चीनी और वो जो दूसरी लंबी वाली स्टिक्स होती हैं, ये वो है। और ये मेरे ख्याल ये क्या हो, हो सकता है, मुझे तो पपाया वो लग रहा है पाउडर जो जिस तरह वो गलाने के लिए होता है, chicken I think so.
Biryani biryani masala, biryani देख ऊपर बिरयानी लिखा हुआ है, पैकेट उसका लग रहा है।
Biryani masala, हाँ बिरयानी मसाला ये, वाह भाई।
तो ये बिरयानी मसाला इसको बना के देखेंगे कि ये कैसा बनेगा। और साथ में ये है फ्रूट जिसमें है आम, इसको पसीना आ गया भाई, इसको पसीना। और ये है चीकू, कुछ फ्रूट्स लेके आई है मामा। और ये बिरयानी मसाला, इससे इसको तो जल्दी बनाना चाहिए <laughs> इसको चेक करने के लिए।
बोल रही ना बिरयानी मसाला।
ये इसको चेक करेंगे ये कैसा है।
और?
और साथ में ये आजकल बहुत ज़्यादा गर्मी है तो मैंने हमारे जो ये इसको क्या कहते हैं, कट हाँ तो हाँ हाँ उसके बर्तन, तो क्योंकि प्लास्टिक की और बाकी स्टील की चीज़ें रखते हैं तो वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती हैं और ये मट्टी के सही रहते हैं, तो मट्टी के आप ले लो तो वो सही रहते हैं, तो इसलिए मामा दो लेके आई हैं, एक में बाजरा वगैरह डाल लेते हैं और एक में पानी।
पानी डालने वाले परिंदों के ही बर्तन, परिंदों के खाने पीने के बर्तन।
तो ये वो चीज़ें हैं, सारी इकट्ठी करके रखूँ मैं थोड़ी एक।
आ रही हूँ जाओ।
और जी यहाँ पे मैंने आपको दिखा दी थी शॉपिंग, और मैं मामा से पूछ के ज़रूर बता दूँगी कि वो कौन से बाज़ार से लेके आई हूँ। और लिटरली बहुत ही ज़्यादा अच्छे मसाले हैं। सबसे बात मुझे इसके अंदर अच्छी लगी कि वो ज़िप लॉक बैग में है, आप अच्छे से यूज़ कर सकते हो। और साथ में मामा जो है वो फ्रूट्स की शॉपिंग करके आई थी। जिस दिन मामा बाहर चले जाएँ तो उस दिन मामा सब कुछ एक साथ लेके आ जाती हैं, क्योंकि हफ्ते का पूरा आपके दिल दिमाग में होता है, आप लिस्ट बनाते रहते हो कि ये भी लाना, ये भी लाना, ये भी लाना है। और मेरी मामा ऐसी हैं कि पूरे हफ्ते का जो सामान है वो एक साथ ही ले आती हैं। सब फ्रूट और बाकी चीज़ों को सेव करने में ना मुझे बहुत मुश्किल हो जाती है। और यहाँ पे हम लोग जो है जामुन इंजॉय कर रहे हैं और बहुत ही मज़े के थे ये, अच्छे लगते हैं खाते हुए, मुँह ड्राई ड्राई सा हो जाता है ना, तो बहुत अच्छा लगता है। तो जी इसके बाद मैं आपके साथ शेयर करूँगी चॉकलेट केक बनाने की रेसिपी। तो जी यहाँ पे हमने लिया है एक कप मैदा, आधा कप घी और दो तीन तीन चम्मच हमने लिया है कोको पाउडर, और हमने साथ में लिया है आधा कप चीनी और वन टेबल स्पून बेकिंग पाउडर और दो अंडे, वनीला एसेंस और लेमन एसेंस। तो जी यहाँ पे स्टार्ट करते हैं हम केक बनाना, और बहुत ही इजी सा बन जाता है, बहुत इजी, बहुत मज़े का बनता है। तो जी सबसे पहले मामा इसके अंदर ऐड करेंगी मैदा, ये मैंने नहीं देखा हुआ तो मैं भी आपके साथ देख रही हूँ, अगर मैं आगे पीछे हो जाऊँ तो आपको समझ आ जाएगी। और उसके बाद मैदा डालने के बाद इसमें चॉकलेट पाउडर ऐड किया, जो कि मेरा ख्याल हाफ कप होगा। मामा ने इसके अंदर चॉकलेट पाउडर ऐड कर दिया और उसके बाद I don't know क्या ऐड करती हैं, देखते हैं मामा क्या ऐड करती हैं। उसके बाद इसके अंदर बेकिंग पाउडर, हाँ जी, तो इसके अंदर एक चम्मच मामा ने, जो चम्मच आम हम यूज़ करते हैं ना, एक चम्मच हमने इसके अंदर ऐड किया है बेकिंग पाउडर, पता नहीं क्या बोलने लग जाती हूँ। और उसके बाद हम इसको थोड़ा सा ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो है वो बना लेंगे, मतलब कि जो पाउडर मिलता है ना, जिस तरह आपने पैकेट का केक बनाया है कभी, तो उसमें आपको ऐसे ही जो ये जो ड्राई पाउडर रेडी किया है ना हमने, ऐसे ही पाउडर मिलता है, मतलब कि लिक्विड हमें हमेशा खुद बनाना पड़ता है। पर I don't know, वो मुझे बिल्कुल नहीं अच्छा लगता पैकेट का। मैंने एक बार ट्राई किया था, पर एक बार फिर ट्राई करूँगी और आपको बताऊँगी कि अगर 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 आपको कोई अच्छा डिब्बा है तो वो देखेंगे, चेक करेंगे। तो जी यहाँ पर हमने दो अंडे जो है वो यूज़ किए हैं और इसको मम्मा अच्छे से फेंट लेगी।
फेंटे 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 फेंटे, वो जो आ, क्या कहते हैं उसे मिक्सचर जो होता है हैंड मिक्सचर वो मामा को मिल नहीं रहा था पता नहीं मैंने कहाँ रख दिया था और मैं अंदर जो है अपना दूसरा काम कर रही थी। और उसके बाद यहाँ पे हमने ऐड किया है आधा कप घी का। आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं जो आपको ठीक लगता है। पहले मेरी मामा जो है वो ऑयल यूज़ करती थी और आज मामा ने घी यूज़ किया I don't know पूछ के बताऊंगी। और उसके बाद हमने इसके अंदर ऐड करनी है चीनी। चीनी हमने पिसी भी ली है, आप दूसरी भी ले सकते हो, पर आपको जो वो हैंड बीटर लेना पड़ेगा, वो जो हाथ से चम्मच चलाते हैं ना वो वाला होना चाहिए। फिर आपकी चीनी अच्छे से घुलेगी, वरना आप मतलब कि पिसी हुई चीनी लेते हो ज़्यादा सही है, अच्छे से मिक्स हो जाती है और जल्दी आपका काम हो जाता है। और उसके बाद हमने थोड़ा सा इसके अंदर डाला था दूध, मतलब कि थोड़ा ही डाला, ज़्यादा नहीं डाला। और उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे एक चम्मच वनीला एसेंस, वनीला एसेंस डालेंगे। और उसके बाद हम इसके अंदर दो तीन ड्रॉप लेमन एसेंस के डालेंगे। ज़्यादा लेमन एसेंस नहीं डालता, वो डालते क्योंकि वो खुशबू के लिए होता है। आपने ये नोट किया होगा कि बाहर के जो हम केक खाते हैं उसमें थोड़ा सा फील आ रही होती है लेमन लेमन की, क्योंकि उन लोगों ने उसके अंदर लेमन एसेंस यूज़ कर किया होता है। तो बिल्कुल अगर आप लेमन एसेंस यूज़ करोगे तो बाहर वाला जैसे केक होता है ना बिल्कुल वैसे बनेगा। तो जी यहाँ पे लिक्विड जो है वो रेडी हो गया है और यहाँ पे जो ड्राई पाउडर का हमने बैटर था वो भी रेडी कर लिया है। अब आपने क्या करना है, सिंपल जो लिक्विड है वो इसके अंदर ड्राई इंग्रेडिएंट्स के अंदर हम ऐड कर देंगे और इसको फोल्ड कर लेंगे, मतलब कि अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा बैटर जो है वो रेडी हो जाएगा। तो जी इतना इजी सा जो है वो बैटर है। और अब हमने इसको करना है बेक। मामा जो है हमेशा मुझे बना के दे देती हैं बैटर और बेक मैं करती हूँ, क्योंकि पतीले में थोड़ा सा ना मैं सही बना लेती हूँ और मामा को थोड़ी गर्मी भी लगती है, तो इसलिए मामा मुझे बैटर बना देती हैं। मैं इसे बेक करूँगी और बेक करते हुए भी मैं बताऊँगी कि हम इसको कैसे बनाएंगे। पतीले में भी बहुत अच्छा बेक हो जाता है, पर थोड़ा सा मुश्किल होता है, बार बार उसको देखना भी पड़ता है और टाइम लगता है पतीले में। अगर आपके पास ओवन है तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है, आपका झटपट सा जो है वो केक है वो रेडी हो जाता है। थोड़ा पतीले में थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लगता है पर बहुत अच्छा बनता है। तो जी यहाँ पे हमारा जो बैटर है वो रेडी हो गया और आपने इसके लम्स अच्छे से ख़त्म करने हैं और उसको अच्छे से मिक्स करना है, आ, मतलब कि एक जान सा हो जाए, इसमें थोड़े से जो हमने मैदा डाला है उसके लम्स बन जाते हैं, तो आपने इसको बहुत ध्यान से मिक्स करना है। तो जी यहाँ पे जो हैंड मिक्सचर है वो मुझे मिल गया था। मैंने देखा ये लोग स्पंज के साथ ही फोल्ड कर रहे थे, मैंने कि ये यहाँ पे पड़ा हुआ है, तो उसके बाद हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया था। और मैंने आपको क्या कहना था, पता नहीं क्या कहना था। बहुत ही ईजी था जो हमारा बैटर रेडी हो गया। और कभी कभी जो मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर चली जाती है, बहुत ज़्यादा तेज़ बोलती हूँ, तो मैं कोशिश करती हूँ कि मैं थोड़ा हल्का बोलूँ ताकि जो अगला बंदा है वो समझ सके कि मैं बोल क्या रही हूँ। तो जी अब ये बार बार आपको बैटर के जो है शशके दिखा रहे हैं, तो बैटर जो है वो रेडी है और अब इसको सिर्फ हमने मॉल के अंदर डालना है। और सबसे पहले मैंने जो मॉल है वो रेडी कर लिया था, उसके ऊपर मैंने लगाया था, बस कर दो, बस देख लिया हमने बैटर, अब कुछ और चलें। तो <laughs> यहाँ पे जो है मैंने मोल रेडी कर लिया था। इसके अंदर सिंपल आपने कहीं से भी मोल ले सकते हो। और इसके अंदर मैंने पहले घी लगाया था, उसके ऊपर बटर पेपर मेरा ख़त्म था, तो मैंने सिंपल कॉपी का पेज लिया और उसको मैंने लगा लिया इसके ऊपर, ठीक है जी। तो उसके बाद हम इसके अंदर ऐड कर देंगे बैटर और बैटर सही से ऐड करना है, स्पैचुला से साफ़ करना है बोल को, बैटर ज़ाया नहीं करना, अच्छे से साफ़ करके और इसको आपने इसके अंदर ऐड कर देना है, ठीक है जी। तो जी यहाँ पे बारी आ जाती है अब केक को बेक करने की और मैंने आपको पतीला पहले दिखाना बिल्कुल भूल गई, मैं इतने एक्साइटमेंट के चक्कर में केक को जल्दी जल्दी रख दिया। तो यहाँ पे मैं आपको पहले बता देती हूँ, मैंने पाँच मिनट जो है वो पतीले को पहले ही रख दिया था हीटअप करके, हीटअप होने के लिए। तो सिंपल मैंने इसके नीचे एक छोटी सी प्लेट रखी है और मैंने कुछ भी नहीं रखा। कुछ लोग जो है वो नमक भी रखते हैं पर मैंने कभी नहीं रखा, तो अगर आप रखना चाहते हो वो रख सकते हो। और यहाँ पे एक स्टैंड मिलता है, वो स्टैंड भी रख सकते हो और कुछ लोग जो है वो पत्थर भी रखते हैं, पर ये चीज़ें मैंने कभी ट्राई नहीं की, ऐसे ही बहुत अच्छा बन जाता है तो मैंने ज़रूरत नहीं समझी। तो अगर आप वैसे बनाते हो, अगर अच्छा बनता है तो मुझे ज़रूर बताना। तो जी अब बात कर लेते हैं कि इसको बेक कैसे करना है। तो जी यहाँ पे पाँच मिनट जो है वो मैंने चूल्हे को तेज़ करना है और पाँच मिनट आपको तेज़ चूल्हे में इसको बेक करना है, मतलब कि ज़्यादा तेज़ नहीं करना, मतलब कि थोड़ा तेज़ हो, मतलब इसमें बेक जब हम करते हैं तो बहुत हल्की आंच में करते हैं। और पहले जैसे ही आप रखो तो पाँच मिनट के लिए आप लोग, आपको जो फ्लेम है वो तेज़ रखना है और पाँच मिनट बाद आपने इसको चेक करना है। जब आपका थोड़ा हल्का सा कच्चा पक्का सा हो जाए ना, उसके बाद आपने चूल्हे की आंच को बहुत ज़्यादा हल्का कर देना है, मतलब कि बिल्कुल स्लो कर देना है। और उसके बाद आपने दस मिनट के लिए इसको रख देना है, मतलब कि दस मिनट बाद आपने इसको अब छेड़ना है जब ये तकरीबन बेक हो जाएगा। तो जी मेरा जो है वो पंद्रह मिनट में बेक हो गया था, बहुत ही ईजी सा। तो जी यहाँ पे बेक हो चुका है केक, तो पंद्रह मिनट लगे हैं केक को बेक करने के लिए। तो अब आप इसको स्क्यूज़र से चेक कर सकते हैं कि कहीं किसी साइड से कच्चा नहीं हो। अगर किसी किसी का कच्चा किसी ना किसी साइड से हो रह जाता है, वो पता क्या मसला होता है, वो उसका मसला होता है कि आपका जो मोल आपने रखा है उसकी डायरेक्शन सही नहीं है। अगर जिस जब आपके मोल की डायरेक्शन सही नहीं होती तब वो कच्चा होता है, मतलब कि एक तरफ से ऊपर एक तरफ से नीचे, तो इसलिए जो है वो एक तरफ से कच्चा रह जाता है। तो आपने ऐसे नहीं करना, बिल्कुल आपने जो नीचे प्लेट रखनी है वो बिल्कुल सीधी होनी चाहिए और जो आपका मॉल है केक का वो भी सीधा होना चाहिए, तो इसलिए आपका केक बहुत अच्छा बनेगा। तो स्क्यूज़र जो है बिल्कुल ज़्यादा ना क्लीन निकला है, हर तरफ से आप चेक कर लो कहीं से कच्चा ना हो। तो उसके बाद आपने इसको कर लेना है ठंडा। तो यहाँ पे मैंने आधे घंटे के लिए इसको रख दिया था कि ताकि ये अच्छे से ठंडा हो जाए और मैं इसको निकाल लूँ। और गरम गरम कभी भी आप केक मत निकालो करो, जब आप गरम गरम केक निकालते हो ना तो वो टूट जाता है। जब आप केक बना लो बिल्कुल इजी होके केक बनाया करो ताकि जब वो ठंडा हो जाए आप इजीली निकाल सको। गरम गरम निकालते हो तो वो गरम गरम से ना निकालते निकालते ही टूट जाता है, तो इस तरह होता है। तो आपने गरम गरम नहीं निकालना है, इसको आधे घंटे के लिए अच्छे से चिल्ड कर लेना है, ठंडा कर लेना है और उसके बाद आपने इसको निकाल लेना है।
तो जी यहाँ पे मैंने पेपर इसका उतार लिया, आप देखो कितना अच्छा बेक हुआ है। और इसको अब मैं पूरा क्लीन कर लूँगी, प्लेट में निकाल लिया और इसके जो है मैं केक कट कर लूँगी। मम्मा ने ना दरअसल बच्चों को बांटने के लिए ये बनाया था, मतलब कि बच्चों को देंगी कोचिंग वाले, तो इसे मैंने कहा चलो इसका स्लाइसेस में कट कर देती हूँ ताकि ये मेरी जो बहन है वो इजीली जाके सबको दे दे। तो यहाँ पे मैं जो है वो कप केक, मतलब कि जो कप नहीं होते छोटे छोटे स्लाइसेस में कट कर दूँगी। तो बहुत ज़्यादा मज़े का बना था, आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना और मुझे ज़रूर बताना कि आप लोगों का कैसा बना। अगर आप लोगों को वाइट वाला केक अच्छा लगता है तो आपने सिर्फ जो है वो चॉकलेट पाउडर नहीं डालना, बाकी सब कुछ जैसे आपने बैटर बनाना है वैसे ही बनाना है और सिर्फ चॉकलेट पाउडर नहीं डाला तो आपका वनीला केक रेडी हो जाएगा। ठीक है जी। तो चॉकलेट वाला जो हमें पसंद है तो इसलिए मैंने कहा मामा आप चॉकलेट ही बनाओ, हमें बहुत अच्छा लगता है। तो आप लोग इसे देख लें कितना अच्छा बना है, बहुत ही यम्मी बनता है, बिल्कुल ब्राउनी जैसा, बहुत यम्मी। इसके ऊपर सब ब्राउनी के ऊपर चॉकलेट लगी होती है, आप वो लगा लो तो बहुत ही मज़े का लगता है। ठीक है, आप लोगों ने इसको ज़रूर ट्राई करना है और मुझे ज़रूर बताना कि आप लोगों का कैसा बना, तो आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करना। ठीक है जी। अब मैंने अब कितनी बार बोल दिया ट्राई करना, तो अब कर लेना, ठीक है। तो जी यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ केक, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है और आप लोगों ने इस रेसिपी को I hope enjoy किया होगा किया होगा। तो यहीं तक था मेरा आज का व्लॉग। अगर आपको अच्छा लगा हो please like share comment and subscribe to my YouTube channel. Thank you so much for watching. फिर मिलेंगे एक अच्छे से व्लॉग के साथ। लव you all, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।